नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, आइए आज के आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहाँ से क्या खबर आई है। तो सबसे पहले दोस्तों खबर ले लेते हैं आज यहाँ पर पानीपत भास्कर से। कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने की मांग पर धरना जारी। जी हाँ, कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने की मांग को लेकर दोस्तों धरना प्रदर्शन कर रहे हैं कर्मचारी। यहाँ पर बता दें आप लोगों को, जब तक मांगे पूरी नहीं होती तब तक धरना जारी रहेगा। तो नगर पालिका कर्मचारी संघ के बैनर तले दोस्तों यहाँ पर लंबित मांगों को लेकर जो कर्मचारी हैं, कच्चे कर्मचारी हैं, वो पक्का करने और ठेकेदारी प्रथा समाप्त करने जैसी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। चार दिन दोस्तों इनको हो गए हैं अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन करते हुए, लेकिन इन्होंने स्पष्ट कर दिया है जब तक कि सरकार इनकी मांगों को नहीं मानती है तब तक ये प्रदर्शन लगातार करते रहेंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर गोहाना से भी देख सकते हैं कर्मचारियों को पक्का करने के लिए किया है प्रदर्शन। जी हाँ, एक तो नगर पालिका जो कर्मचारी है वो तो प्रदर्शन कर ही रहे हैं, दूसरी तरफ दोस्तों जल आपूर्ति विभाग कार्यालय परिसर में ऑल हरियाणा पीडब्ल्यूडी कर्मचारी यूनियन के सदस्यों ने भी कर्मचारी को पक्का करने की मांग को लेकर प्रदर्शन किया है और नारेबाजी की है। उन्होंने सरकार से कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने की मांग की है। कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने जैसी एक्सग्रेसिया नीति, समान काम समान वेतन लागू करने जैसी व्यवस्था को सरकार लागू करे, सरकार इस पर ध्यान दे। तो कर्मचारी चाहते हैं कि सरकार इनको भी पक्का करे, इनकी तरफ भी ध्यान दे। करनाल से देख लीजिए, नियमित करने की मांग को लेकर अतिथि अध्यापक कार्मिक अनशन पर। तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि अलग-अलग कर्मचारी संगठनों की सबसे जो प्रमुख मांग है वो है पक्का करना। जी हाँ, लंबे समय से कर्मचारी जो हैं दोस्तों कच्चे कर्मचारी के रूप में काम कर रहे हैं, तो अब वो चाहते हैं कि सरकार इनको पक्का करने की कोई ना कोई पॉलिसी बनाए और इस पर काम करे, इनकी नौकरी को सुरक्षित करे। तो इसी कड़ी में यहाँ पर दोस्तों जो अतिथि अध्यापक जो गेस्ट टीचर लगे हुए हैं, चौदह हज़ार से ज़्यादा है जो सरकारी स्कूलों में, ये भी पक्का करने की मांग को लेकर कार्मिक अनशन कर रहे हैं। पूरे हरियाणा के जो गेस्ट टीचर हैं वो नियमित रूप से दोस्तों करनाल में भूख हड़ताल पर बैठते हैं, एक के बाद एक, जैसे वही पाँच दिन कोई और बैठ गया, पाँच दिन कोई और बैठ गया, किसी और डिस्ट्रिक्ट के कर्मचारी बैठ गए, तो इस तरह से यहाँ पर इन्होंने लगातार भूख हड़ताल चलाई हुई है और इन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि जब तक इनको पक्का नहीं किया जाता तब तक ये अपनी भूख हड़ताल जारी रखेंगे। जिनसे देख लेते हैं यहाँ पर आज आशा वर्करों के लिए काफ़ी बड़ा दिन है, आज इनकी दोस्तों मीटिंग होने जा रही है सरकार के साथ, तो देखेंगे क्या कुछ इसमें निकल कर सामने आएगा। तो बता दें आप लोगों को बावन दिन दोस्तों इनको हो गए हैं प्रदर्शन करते हुए। जब तक मांगों पर लिखित में समाधान नहीं होता तब तक आंदोलन जारी रहेगा। तो आशा वर्करों ने स्पष्ट कर दिया है जब तक इनकी मांगों का लिखित में समाधान नहीं होगा तब तक ये प्रदर्शन जारी रखेंगी। और अब भी इन्होंने यहाँ पर उनतीस सितंबर तक दोस्तों अपनी जो है हड़ताल को बढ़ा दिया है, आंदोलन को ये जारी रखेंगी। इन्होंने यहाँ पर ये खुला रूप से एक तरह से सरकार को बता दिया है। लगभग बीस हज़ार प्लस है जो आशा वर्कर प्रदर्शन कर रही है। आप लोग देख पा रहे हैं, बातचीत पर टिकी है बीस हजार आशा वर्कर की निगाहें, बात नहीं बनी तो लंबी खींचेगी हड़ताल। तो सरकार बातचीत करने के लिए फिलहाल थोड़ी सी तैयार होती हुई नजर आई है। आज ये वार्ता है, देखते हैं क्या कुछ रहेगा जो भी इसमें निकल कर सामने आएगा। तो आशा वर्कर चाहते हैं दोस्तों सरकार इनकी नौकरी को सुरक्षित करे, छब्बीस हजार रुपये कम से कम वेतन लागू करे जब तक इनको पक्का नहीं किया जाता है, और पक्का नहीं किया जाता है तो तब तक इनको सरकार एक कम से कम एक कर्मचारी का दर्जा तो जरूर दे। कर्मचारी का दर्जा नहीं है तो कर्मचारी वाली सुविधाएं भी इनको नहीं मिलती हैं। इसकी दूसरी तरफ दोस्तों बता दें, बिजली कर्मचारियों की जो कल मीटिंग थी वो असफल रही है बिजली मंत्री के साथ। बिजली कर्मचारियों ने दोस्तों बिजली मंत्री के आवास पर पड़ाव डालने की चेतावनी दी थी, जिसके बाद यहाँ पर मंत्री साहब ने इनको आ, मना कर दिया था, भाई आप लोग पड़ाव को कैंसिल कर दीजिए, हम आपकी मांगे सुनेंगे, बातचीत करेंगे बैठकर। लेकिन वो जो बातचीत हुई उसमें किसी भी समस्या का समाधान नहीं हुआ। आप लोग देख पा रहे हैं, all Haryana power corporation worker union की बिजली मंत्री रणजीत सिंह चौटाला के साथ करीब दो घंटे तक चली बैठक। बिजली कर्मचारियों की एक भी मांग पर सहमति नहीं बनी। जी हाँ, एक भी मांग पर सहमति नहीं बनी। अब इतनी सारी समस्याएं होती, इतनी सारी सारी जो मांगे होती, कम से कम उनमें से एक दो तीन कुछ तो मतलब कुछ तो होना ही चाहिए था। किसी मांग पर तो सहमति कम से कम बन ही जाती। तो कर्मचारियों की एक भी बात पर सहमति नहीं बनी है, जिसे यहाँ पर ये बात एक तरह से मीटिंग असफल रही है। बताया गया है यहाँ पर कर्मचारी नेताओं ने कच्चे कर्मचारियों को kosal rojgar nigam से बाहर रखने, ईएसआई सेवा से बाहर होने पर उनके परिवारों को स्वास्थ्य सेवाएं देने, वेतन व भत्ते पक्के कर्मचारियों के सम्मान देने, एक्सग्रेशिया नीति का लाभ देने जैसी यहाँ पर मांगे उठाई थी। अब दोस्तों एक भी मांग पर सहमति ना बनना बड़े दुखद बात कह सकते हैं। एक तरफ सरकार के जो अधिकारी हैं, जो मंत्री हैं, वो सब सुविधाओं का भोग करते हैं, सब कुछ उनको सरकारी चाहिए, सारी सुविधाएं सरकारी चाहिए, गाड़ी, तेल, पानी, ठीक है, सब कुछ सरकारी मौज करते हैं। लेकिन अगर कोई आम आदमी, कोई गरीब कर्मचारी अगर यहाँ पर दोस्तों अपनी मांगों, अपने हक मांगता है तो वो फ्री की रेवड़ी लगती है सरकार को, उनके अधिकारियों को। आगे बढ़ते यहाँ पर देख लीजिए, मैकेनिकल कर्मचारियों की वरिष्ठता सूची ठीक करके दोबारा जारी करने की मांग। जी हाँ, हरियाणा पब्लिक हेल्थ कर्मचारी संघ संबंधित भारतीय मजदूर संघ एससी ने अपनी दोस्तों यहाँ पर सपने अपनी जो है मांगों समस्याओं को लेकर अपने अधिकारियों से, यदि एससी लेवल के जो अधिकारी हैं उनसे यहाँ पर अधीक्षक अभियंता से यहाँ पर बातचीत की है। मैकेनिकल कर्मचारियों की वरिष्ठता सूची ठीक करके दोबारा से जारी करने, kosal rojgar nigam के तहत लगे कर्मचारियों को ठेकेदार के समय का ईपीएफ व वेतन भुगतान करने जैसी मांगों को लेकर यहाँ पर आवाज़ उठाई है। और इनकी जो अतिरिक्त ड्यूटी लग जाती है कहीं कहीं पर, उसको भी कैंसिल किया जाए, इसकी भी मांग इन्होंने यहाँ पर उठाई है, जो हरियाणा पब्लिक हेल्थ कर्मचारी संघ के अधिकारी हैं, जो कर्मचारी हैं। चरखी दादरी से देख लेते हैं। ग्रामीण सफाई कर्मचारी आठ को करनाल की रैली और दस से राज्यव्यापी हड़ताल में लेंगे भाग। जी हाँ, किसान भवन में हुई है बैठक, सफाई कर्मचारी ने लिया है इसमें हिस्सा। तो बाढ़ड़ा में दोस्तों यहाँ पर किसान भवन में ये जो है मीटिंग हुई है और इसमें यहाँ पर जो ग्रामीण सफाई कर्मचारी हैं, हजारों ग्रामीण सफाई कर्मचारी ने यहाँ पर ये तय किया है कि ये आठ अक्टूबर को करनाल में होने वाली जो ललकार रैली है उसमें बढ़ चढ़कर भाग लेंगे। वह दस से बारह अक्टूबर तक तीन दिवसीय जो राज्यव्यापी हड़ताल है उसमें भी ये बढ़ चढ़कर भाग लेंगे। इन्होंने यहाँ पर मांग की है कि ये भी लंबे समय से अपनी मांगों को दोहरा रहे हैं, अपनी मांगों को उठा रहे हैं, लेकिन उसको सरकार पूरा नहीं कर रही है। यूनियन नेता जीतपुरा ने कहा है कि यहाँ पर 20 अगस्त 2022, 9 सितंबर 2022, 26 दिसंबर 2022 और 28 जून 2023 को चार दौर की वार्ता पंचायत मंत्री के साथ हो चुकी है। मंत्री के साथ इन वार्ता में दोस्तों कुछ भी एक तरह से इनका कोई समाधान नहीं हुआ, समस्याओं का किसी भी प्रकार का समाधान न होने से इसे स्पष्ट है कि जो सरकार है वो कर्मचारियों के हित में काम नहीं करना चाहती है और कर्मचारियों का शोषण लगातार करना चाहती है। तो इसी से नाराज है यहाँ पर ग्रामीण सफाई कर्मचारी भी प्रदर्शन में भाग लेने की तैयारी दोस्तों कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लीजिए हांसी बरवाला से खबर है। नगरपालिका कर्मचारी संघ ने चौथे दिन किया शहर में प्रदर्शन, अनशन जारी। जी हाँ, अनशन जारी है दोस्तों नगरपालिका कर्मचारी संघ का, चाहे नगरपालिका कर्मचारी है, नगर निगम कर्मचारी है, अग्निशमन के कर्मचारी, अग्निशमन जो विभाग के कर्मचारी है वो भी दोस्तों प्रदर्शन कर रहे हैं। लगभग चार दिन इनको हो गए हैं। कर्मचारी उल्टा झाड़ू करके प्रदर्शन कर रहे हैं अपनी मांगों को लेकर, लेकिन अभी तक कोई समाधान नहीं हुआ है। तो आप लोग क्या देख पा रहे हैं? मुख्य रूप से asha worker आप लोग देख पा रहे हैं, एक महीने से इनको ज़्यादा हो गए हैं, ये मान लीजिए दूसरे दो महीने होने को हो, एक सप्ताह बाद इनको दो महीने ही हो जाएंगे आशा वर्करों को। दूसरी तरफ यहाँ पर दोस्तों नगर पालिका कर्मचारी संघ है वो भी प्रदर्शन कर रहा है बड़े लेवल पर चार दिन से। तीसरी तरफ यहाँ पर जो गेस्ट टीचर हैं वो भी अनशन कर रहे हैं, लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। तो किस तरह से कर्मचारी संगठन अड़े हुए हैं वही इनको सरकार पक्का करे, क्योंकि इलेक्शन नज़दीक है तो कोई ना कोई समाधान, कोई ना कोई, अगर सौ प्रतिशत आप लोगों को कुछ नहीं मिलेगा, कोई सुविधा नहीं मिलेगी, तो कम से कम नाइन्टी परसेंट तो फिफ्टी परसेंट तो कुछ तो कोई तो मांग ऐसी हो जो मान ली जाए कर्मचारियों को, जिससे थोड़ी सी राहत मिले। तो कर्मचारी संघ दोस्तों लगातार इसी के लिए यहाँ पर प्रयासरत है। जींद भास्कर से देख लीजिए, डिप्टी सीएम को वादा याद दिलाने के लिए उचाना की सड़कों पर उतरे हैं हरियाणा भर के आए कर्मचारी। तो डिप्टी सीएम को वादा दिया याद दिलाने, यानी कि आप लोग यहाँ पर देख पाए हैं वही जो कर्मचारी हैं। अब एक बात तो स्पष्ट है भाई, चाहे अगर कोई सरकार में है तब तो उसको सब कुछ ठीक लगता है, भाई प्रदेश में सब कुछ ठीक है, हरियाणा में सब कुछ ठीक है, हरियाणा की ही बात करते हैं, सब कुछ हरा हरा नजर आता है, सब कुछ चंगा सी। लेकिन जैसे ही विपक्ष में आते हैं तो उनको सारी समस्याएं नजर आने लगती हैं, सारी परेशानियां नजर आने लगती है, कर्मचारी भी दिखाई देने लगते हैं, कर्मचारियों की समस्याएं भी दिखाने दिखाई देने लगते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे मतलब सभी पार्टियों की यहाँ पर ये बात कह सकते हैं कि जब वो सत्ता में होती हैं तो, तो उनको जनता की समस्याओं पर ध्यान नहीं होता, कर्मचारियों की समस्याओं पर ध्यान नहीं होता है, लेकिन जैसे ही वो सत्ता में आते हैं तो वो सब कुछ भूल जाते हैं सारी परेशानियों को, और वो उनको लगता है सब कुछ ठीक है तो अपने वादों को भूल जाते हैं। तो उन्हीं वादों को याद दिलाने के लिए यहाँ पर सड़कों पर उतरे हुए हैं कर्मचारी, हरियाणा कर्मचारी महासंघ, और ये चाहते हैं कि सरकार इनकी तरफ ध्यान दे, इनकी मांगों को माने। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.